कि हलो फ्रेंड्स दिस इमान सुप्रम देव एडवाईजरी और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ FMCG स्पेस से जो स्टॉक्स है उसमें मैंने कुछ मीन रिवर्जन और इंट्राडे के ट्रेड्स प्लान किये हैं वो डिसकस करूंगा और यहां पर मैंने है FMCG स्पेस से यह ट्रेड्स क्यों प्लान किये हैं उसको पहले समझते हैं तो जो इंडेक्स है निफ्टी FMCG उसका स्ट्रक्टर देखते हैं बिफोर डिसकसिंग इंडिविडियल स्टॉक तो यहां पर देखे के मीन रिवर्जन डैट मिन्स टेकनिकल बाउंस अराउंड एट एमें या तो ट्वेंटी एमें मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं तो उसका लॉजिक क्या है पहले वो समझते हैं तो यहां पर देखे एक नॉर्मल स्क्वीज थी लो कॉंपरेशन स्क्वीज हम बोल सकते हैं और यहां पर जो लोवर बैंड है उसके आसपास प्राइज जो है ट्रेड कर रहा है दूसरी चीज 20 एमें जो है उससे काफी यहां पर डैवेट हो चुकिया प्राइज और यहां पर गैब डाउन हु हुआ था बैट आज यहां पर कोई एक फॉलो अप मुव हमें देखने को नहीं मिला है मारू बुजू टाइप की कैंडल है इस इन इंसाइड डे डैट मिन्स प्रिवियस डे हाई और लो की रेंज में ही हमने ट्रेड किया था कि यहां पर जो सेलिंग प्रेशर है माइट भी थोड़ा हो सकता है और हम यहां पर एक टेकनिकल बाउंस एक पर कर सकते जैसे मैंने आपके साथ आईजीयल का डिसकस किया था इसल में हमने देखा था कि 352 के ऊपर एक अच्छा टेकनिकल बाउंस आ सकता है आज स्ट्रॉंग म यहां पर इंडेक्स में हमें देखने को मिल सकता है तो यहां पर अब मैंने कुछ स्टॉक्स सिलेक्ट किया हुए है तो अब हम इंडिविडियल स्टॉक्स देखते हैं जो पाइला स्टॉक है दैट इस हिंदूस्तान यूनिलिवर है एक्ट्यूल का हम स्ट्रक्चर देखे तो यहां पर देखे, high compression squeeze थी और double to double zero के आसपास एक strong support था और जैसे ही वो support को break किया, एक relentless selling pressure हमें देखने को मिला और अब यह जो stock है 20 EMA से काफी devate हो गया है, तो might be यहां पर 80 EMA या तो 20 EMA के आसपास एक bounce आ सकता है या तो यह जो previous support zone था around double to double zero उसके आसपास भी जा सकता है और यहां पर देखे, green candle मनाई हुए, that means कि यहां पर एक technical bounce आने की possibilities लग रही है जिसे आप से हमने index का structure देखा, तो यहां पर मेरा जो plan है अब यह जो technical bounce है उसको मैं किस तरह से plan कर रहा हूँ play करने का, तो मेरा जो execution जो रहेगा वो रहेगा via put credit spread, that means मेरा जो plan है वो यह है यहां पर in the money जो put है उसको मैं write करूँगा और out of the money जो put है उसको मैं buy कर लूँगा, जिससे किया है कि मेरा जो risk है वो एक हद तक confine हो जाए, मेरा profit भी एक हद तक confine हो जाएगा, मेरा loss भी जो है that would be limited also, तो यहां पर मेरा जो simple plan है that is कि मैं जो 2000 का call है, 2000 का put है, sorry call नहीं, 2000 का put है उसको write करने का plan है और यहां पर 1900 का put है उसको buy कर लेंगे, that means in the money जो put है उसको write करेंगे और out of the money जो put है उसको buy कर लेंगे, जिससे किया है कि थोड़ा बहुत premium का credit हमें मिल सकता है, तो इस तरह से यह जो trade है उसको execute करने का मेरा plan है, फिर जो दूसरा stock है that is Britannia, Britannia Industries में हम देखे यहां पर 3300 के आसपास एक अच्छा support था और जैसे ही support level को उसने यहां पर break किया था, तो आप देखे कि previous session में काफी एक heavy selling हमें देखने को मिला था, करीब करीब 6.5% जितना यह stock down था, आज आप देखोगे यहां पर indecisive sort of dozy candle बनाई है, तो might भी यहां पर थोड़ा consolidate हो सकता है या तो यह जो support zone था, previous support zone that means 3300 के आसपास एक technical bounce कर सकता है, तो यहां पर भी आप put credit spread कर सकते हो, या तो फिर bull spread कर सकते है, that means के in the money call buy करके out of the money जो call है उसको write कर सकते है, तो इस तरह से कुछ planning कर सकते हो, फिर जो next stock है that is daber, daber का structure हम देखे यहां पर, यहां पर gap down होने के बाद कोई follow up move हमें नहीं देखने को मिला, यह जो level था उसको उसने with gap break किया था, 500 के आसपास एक अच्छा bounce करने का try किया है, आज हम देखे यहां पर inside day है, so might be यहां पर जो bounce है वो मुझे लग रहा है कि might be ATM के आसपास जा सकता है, इतना actual जितना उसका strong structure मुझे नहीं लग रहा, because यह जो squeeze है अभी fire होना start हुई है, तो यह जो structure है वहां पर मेरा broadly intraday का plan है कि आज का high है around 523, अगर 523 के ऊपर थोड़ा sustain होता है तो यहां पर 45 रुपे का move हम capture कर सकते हैं, तो 523 के ऊपर sustain होने के बाद consolidation से एक breakout आता है उसको हम plan कर सकते हैं, और जो last stock है that is Tata consumer product, so Tata consumer product में आप देखे कि यहां पर डोजी बनाने के बाद एक strong candle बनाई है, आज ATM को उसने touch किया है और जिसे साब से हमने देखा कि index में bounce आ सकता है, तो यह जो stock है आज का high है that is around 688, so 688 के ऊपर यहां पर थोड़ा sustain हुआ तो मेरा broad plan यहां पर intraday का ही है, कि 688 के ऊपर जिसे सरसे मैंने डाबर में बता है कि 688 के ऊपर थोड़ा sustain होता है, तो माइड भी यहां पर 10 या 15 रुपे का move हम capture कर सकते है, 697 या तो इवन 700 के आसपास भी यह जाने का try कर सकता है, so this is my plan and I hope कि आपको यह आपके trading में कहीने कहीं helpful जरूर रहेगा, thank you.